दोस्तों ये एक सिंपल सा cooler है जिसे हमने स्मार्ट बनाया है कंट्रोलर लगाकर। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक नंबर का बटन दबाने पर ये लो स्पीड पे चल रहा है फ़ैन, ठीक है। इसमें जो मोटर लगा हुआ है cooler में वो सिंगल स्पीड मोटर है, लेकिन हमने इसको लो, मिड और हाई तीन स्पीड में कन्वर्ट कर दिया है इस कंट्रोलर के थ्रू। ओके, इसके बाद आप देख सकते हैं ये Remote control तो हो ही गया है और पावर बटन दबाने पर ये पूरा ऑन हो जाएगा और म्यूट बटन दबाने पर पूरा ऑफ, ठीक है। remote इजीली अवेलेबल है मार्केट में, कहीं से भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। ओके, इसके अलावा इसका जो पंप है, पंप और इसका स्विंग मोटर दोनों को ही हम कंट्रोल कर सकते हैं इस remote से। ओके, जब हम ऑन का बटन दबाते हैं तो सब कुछ एक साथ ऑन हो जाता है और एक एक करके करना चाहे तो वन टू थ्री से फ़ैन की स्पीड कंट्रोल होगी, फोर से पंप और फाइव से जो है ये कंट्रोल होगा इसका स्विंग। जीरो नंबर बटन दबाने पर फ़ैन ऑफ हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से ये वर्क करता है। यही नहीं, इसका जो आप पंप देख रहे हैं अभी, पंप जो है ये ऑफ है। मैं चार नंबर बटन दबाकर इसको ऑन कर देता हूँ। इसके साथ ही ये जो एरो कीज़ है इनको दबाकर मैं इसका टाइम सेट कर सकता हूँ। देखिए अभी मैंने टाइम सेट किया दो, मतलब दो मिनट तक पंप ऑन रहेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। और ऑफ कैसे होगा, लेफ़्ट राइट बटन से मैं सेट कर सकता हूँ टाइम के कितने टाइम के लिए वो ऑफ होगा। तो हम इसमें सेट कर सकते हैं कि एक मिनट के लिए पंप ऑन हो जाए और छः मिनट के लिए, सात मिनट के लिए पंप ऑफ हो जाए। ओके, तो उससे क्या होगा कि पानी की तो बचत होगी और हवा में ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल होगा। ओके, तो इस तरह से ये स्मार्ट कंट्रोलर वर्क करता है। किसी भी cooler में ये एडजस्ट हो जाएगा और उसे ये स्मार्ट बना देगा। साथ में हम cooler को भी Timer लगा सकते हैं थर्टी थर्टी मिनट्स के अंतराल में कब इसको ऑफ़ करना है, ठीक है। मिनिमम टाइमिंग थर्टी मिनट्स है कि आधे घंटे में पूरा cooler ऑफ हो जाए। हम इसको थर्टी थर्टी के अनुपात में बढ़ा सकते हैं, एक घंटा, दो घंटा, पाँच घंटे, जब भी इसको ऑफ़ करना चाहें। इस तरह से इसको पूरा ऑटोमेटिक बना दिया है। अभी देखिए हमने पंप का Timer ऑन किया है तो आप देखेंगे कि पानी की आवाज़ आती आती अभी बंद हो जाएगी, ठीक है। पंप ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा टाइम होते ही। आप देख सकते हैं यहाँ पर पंप का पानी बहना बंद हो गया है। ओके, अब ये वापस जो मैंने इसमें ऑफ टाइम सेट किया था उतने टाइम के बाद ऑटोमेटिक पंप अगेन ऑन हो जाएगा जब तक इसकी नेट सूख जाएगी। तो इस तरह से स्मार्ट कंट्रोलर बॉक्स काम करता है।